Hello friends, welcome back to agricultural academy. So इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे agriculture जेनेटिक्स। फर्स्ट जो टॉपिक है हमारा, cell structure, function and cell cycle. ठीक है, सबसे पहले इसको हम डिवाइड करेंगे Cell Structure और Function में, उसके बाद सेल साइकिल। इससे आगे बढ़ने से पहले हम देखेंगे इसमें पी वाई क्यूज़ जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। पी वाई क्यूज़ देखना, उससे आपको आइडिया लगता है कि आपको कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी और कौन सी चीज़ें कितने डेप्थ में पढ़नी है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे Cell Structure और Function में जो क्वेश्चंस आते हैं वो उसका क्या आता है, मतलब ये पैटर्न क्या रहता है इसका। ट्वेंटी फिफ्टीन में आया, सिक्सटीन को छोड़ के सेवनटीन में, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी वन, twenty two में नहीं आया। ठीक है, लेकिन यहाँ पे अगर देखें fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twenty, eighteen में दो क्वेश्चन आए हैं इस पर सेम, मतलब Cell Structure और Function के, और ट्वेंटी टू में भी आए। ठीक है, अगर आप सेल साइकिल को देखेंगे तो सेल साइकिल में मैंने ट्वेंटी ट्वेल्व से पहले नहीं लिए मैं क्वेश्चन इसमें इंक्लूड नहीं किए, मतलब ट्वेंटी ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। ठीक है, तो सबसे पहले ट्वेंटी इसमें आया हुआ है, दो हज़ार बारह में क्वेश्चन आया हुआ है, और इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी में क्वेश्चन आया हुआ है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। ठीक है, लेकिन अगर आप इसको देखेंगे ना तो इसमें बिल्कुल सेम क्वेश्चन आया हुआ है, तो मैं आपको आगे बताता हूँ कैसे होता है। ठीक है, तो सबसे पहले ये पी वाई क्यूज़ है। ठीक है, ये आपको ये hand written sorry this print out जो है प्रिंटेबल फॉर्म में नोट्स बन रहे हैं, तो होपफुली ये भी अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, तो ये हम इसको ऐसे देखते हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर हम Cell Structure और Function को देखें तो इसमें क्या होता है, डायरेक्टली क्वेश्चंस कैसे आते हैं। सबसे पहले आएगा डायरेक्टली आपका जो क्वेश्चन आएगा ना वो जनरल जनरलाइज क्वेश्चन आएंगे और कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन आएंगे। Generalise question in the sense जो कि सीधे ही सिलेबस की लाइन उठा के देते हैं, जैसे कि बताओ what is cell and the structure और Function बताओ टिपिकल सेल का, या स्ट्रक्चर बताओ एक टिपिकल प्लांट सेल का, Function बताओ एक टिपिकल प्लांट सेल का, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, ये हुए जनरल क्वेश्चन। फिर स्पेसिफिक क्वेश्चन आते हैं। स्पेसिफिक क्वेश्चन में आपको ऑर्गेनलीज पे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, जैसे कि ये ऑर्गेनलीज है, इन पे अभी तक क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है, तो ये स्पेसिफिक हो जाता है। तो हम क्या करेंगे इसमें, हम सबसे पहले जो कि इंपॉर्टेंट हमारी स्पेसिफिक ऑर्गेनलीज हैं उनको भी पढ़ेंगे, हम उनको थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि जिस हिसाब से क्वेश्चन आए हुए हैं हम उसी हिसाब से उनको पढ़ेंगे। ठीक है, और हम एक स्पेसिफिक जनरल टेम्पलेट भी बनाएंगे, जैसे कि major component of cell structure, जो कि आपको हर जगह हर किसी के नोट्स में मिल जाएगा, लेकिन ये चीज़ें जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हम इसको जनरलाइज ही पढ़ेंगे ताकि आप जब क्वेश्चन लिखें जो कि वन मतलब वन फिफ्टी मार्क्स का, वन फिफ्टी वर्ड्स का अगर टेन मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप उसको कंप्लीट कर पाएँ। ठीक है, और फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन अगर आए या ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आए तो आप उसको कंप्लीट कर पाएँ और बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन लिखें, अच्छा आंसर लिखें उस पर। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं, अभी ये देखो, ये सबसे पहले इसमें सेल की डेफिनेशन है जो कि दो तीन बार आई हुई है। सेल, प्लांट सेल और एनिमल सेल में डिफरेंस दो बार आया हुआ है।
उसके बाद इसमें स्ट्रक्चर और Function जो है वो कैसे आता है। सबसे पहले जैसे मैंने बताया आपको कि जनरल आपको स्ट्रक्चर पूछेंगे, बताओ भाई general structure of a plant cell या typical structure of a plant cell या major component of a plant cell, तो ये सारी एक सेम चीज़ है, ठीक है। ये अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा हुआ है और है ये सेम चीज़ है। उसके बाद इसके Function भी आते हैं, ठीक है। Function मतलब typical function of a plant cell, ठीक है। उसके बाद स्पेसिफिक ऑर्गेनेलीज में जैसे कि अगर मैंने जब पी वाई क्यूज देखे तो इसमें अभी तक तीन ही जो ऑर्गेनेलीज हैं उन पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले एक तो है सेल वॉल, दूसरा है माइटोकॉन्ड्रिया और तीसरा है प्रोटोप्लाज्म पे, ठीक है। अब कुछ जो इंपॉर्टेंट जो ऑर्गेनेलीज होती है जैसे कि क्लोरोप्लास्ट, इनके अलावा क्लोरोप्लास्ट हो गया, अब प्रोटोप्लाज्म पूछा है तो साइटोप्लाज्म भी पूछ सकते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म भी पूछ सकते हैं, न्यूक्लियस भी पूछ सकते हैं, ठीक है। और ये जैसे माइटोकॉन्ड्रिया पूछ सकते हैं, पूछा है तो क्लोरोप्लास्ट भी पूछ सकते हैं, सेल वॉल पूछा है तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी पूछ सकते हैं। इसलिए हमको उन ऑर्गेनेलीज को भी इसी पैटर्न के बेस पे हमको उसको लिंक करके पढ़ना है, ठीक है। मतलब जैसे हम सेल वॉल की बात कर हम करें तो सेल वॉल में क्या क्वेश्चन आए हुए हैं, अगर आप इसको ध्यान से देखें तो सेल वॉल में पूछा है mode of origin, growth of a cell wall. अब जब कोई भी जो पढ़ा मतलब जो भी ऑप्शनल पढ़ाते हैं तो उसमें ये चीज़ें नहीं करते वो इंक्लूड, वो सीधा सेल वॉल का स्ट्रक्चर पढ़ाते हैं और उसके बाद Function पढ़ाते हैं। लेकिन ये चीज़ें जो है अगर आप देखें तो ट्वेंटी सेवनटीन में एक क्वेश्चन आया हुआ है, तो अगर किसी ने पी वाई क्यूज़ किया होता ये ये वाला, तो जब वो ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर दिया अगर उसने दिया होगा तो उसमें इसको बिल्कुल ईजी हो जाता है, क्योंकि उसने ये पहले ही पी वाई क्यू सॉल्व किया होता तो सेम क्वेश्चन इसमें रिपीट हुआ है। तो इसलिए पी वाई क्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ताकि इससे हमको इंसाइट मिलती है कि हम क्या चीज़ हमको पढ़नी है, ठीक है। तो सेल वॉल हम पढ़ेंगे जब उसमें ये चीज़ें देखेंगे तो इसी के बेस पे हम सेल वॉल का मिलता जुलता कौन होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को भी हम उसकी ग्रोथ तो नहीं होती है उसमें, लेकिन उसकी हम स्ट्रक्चर पढ़ेंगे और उसका फॉर्मेशन पढ़ेंगे कि कैसे बनता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। तो उसके बाद हम माइटोकॉन्ड्रिया देखेंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया में ने पूछा है कि power house of the cell क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर बताओ और इसका इनर और आउटर मेम्ब्रेन जो होती है उसके बीच में डिफरेंस बताओ, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया का ये दो तीन बार आया हुआ है क्वेश्चन, प्लस वन का मतलब पहले तो माइटोकॉन्ड्रिया, फिर प्लस वन मतलब एक बार और आया, प्लस वन मतलब एक, एक बार और आया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखें स्पेसिफिक ऑर्गेनेलीज में हमको पूछा है प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म सबसे पहले प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, then what is the chemical composition of protoplasm and physical properties of protoplasm. Although protoplasm include करता है साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म को, ठीक है। तो अगर आपने ये वाला क्वेश्चन पढ़ा है तो अगर आप अगर आप साइटोप्लाज्म आएगा तो उसमें आप यही वाला सेम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑर्गेनेलीज, Cell Structure और Function के बेसिस पे ये क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद अगर सेल साइकिल को हम देखें तो सेल साइकिल पूछा गया, what is cell cycle, इसमें दो बार आया हुआ ये क्वेश्चन। उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया सॉरी माइटोसिस डिवीजन पे क्वेश्चन आया हुआ है, माइटोसिस सेल डिवीजन पे क्वेश्चन आया। तो इसमें क्या क्वेश्चन आया, इसमें जैसे मैंने आपको बोला दो बार क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पे, सीएससी में ही दो बार क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन ये आया है कि डिफरेंट स्टेजेस बताओ इंटरफेस ऑफ माइटोसिस, माइटोसिस की इंटरफेस पे, इंटरफेस की स्टेजेस बताओ। अब अगर मान लो अगर आपने ये वाला क्वेश्चन किया होता इसको, तो 2022 में अगर मैकेनिज्म पूछा जाता तो ये बहुत ही ईजी हो जाता आपके लिए लिखना, क्योंकि आप ये चीज़ पढ़ोगे तो देखो इसी पे हमको पता है कि अगर ये चीज़ पूछी हुई है तो इसी पे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, ठीक है। एक तो ये मतलब इसकी इसकी डेवलपमेंट पे, मतलब अगर ये चीज़ क्वेश्चन आया हुआ है तो इसके आसपास जो भी चीज़ें होंगी इसको हम पढ़ेंगे, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि अगर माइटो माइटोसिस आया हुआ है उसके बाद मियोसिस जो है वो हम बेसिक लेवल का पढ़ेंगे, क्योंकि अगर उस पर क्वेश्चन आएगा तो पहला एक बेसिक लेवल का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। जैसे ये बेसिक लेवल का क्वेश्चन है कि आप बताओ कि डिफरेंट स्टेजेस क्या है इंटरफेस की, अगर किसी ने नॉर्मल पढ़ा होगा तो आराम से इसको सॉल्व कर सकता है, लेकिन ये मैकेनिज्म में आपको क्या है, इसके लिए आपको पी वाई क्यूज़ देखना है और उसको उसकी मतलब उसके ऊपर काम करना है कि आपको देखना है कि और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं उस पर, ठीक है। तो ये था, ये थे पी वाई क्यूज़ क्वेश्चन। तो इसी के बेसिस पे हम आगे अपना लेक्चर्स पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले देखो, सबसे पहले आपको पता है सेल, सेल किसी को भी पता है, it is the structural and the functional life unit of life, ठीक है, ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल जो भी है, ठीक है। उसके बाद सेल थ्योरी क्या कहती है, वैसे तो ये पूछी नहीं गई है बट स्टिल हमको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि जो सारे प्लांट्स और एनिमल सेल्स हैं वो कहाँ से मिले हैं या उनके प्रोडक्ट्स जो हैं वो सारे कहाँ से मिले, प्री एग्जिस्टिंग सेल से। और जो सारे एनिमल और प्लांट हैं उनके प्रोडक्ट हैं वो भी सेल से बने होते हैं, ठीक है। और सेल बेसिक यूनिट है और इसमें केमिकल कंपोजिशन सेम होती है सब में और मेटाबॉलिक एक्टिविटी भी सेम होती है, ठीक है, सारे सेल्स में, चाहे वो किसी का भी हो, ठीक है। उसके बाद Cell Structure में हम सबसे पहले हमने जब इसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखा तो हमने देखा कि लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर हमको सेल वॉल, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म दिखा। साइटोप्लाज्म में भी माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट हमको दिखाई दिए। देन हमने जब यूज़ किया इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप तो उसमें हम प्रोकैरियोट्स का सेल जब हमने देखा तो उसमें हमको डिटेल, क्योंकि इसकी मैग्निफिकेशन पावर ज़्यादा होती है तो हमको डिटेल चीज़ें दिखी। ये तो हमको पहले में भी दिखा था सेल वॉल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक एक्स्ट्रा दिखी हमको, और साइटोप्लाज्म में ये सब चीज़ें हमको मिली है, मतलब दिखाई दी। उसके बाद न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियस हमको दिखाई दिया, ठीक है। इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमको दिखा, गोल्गी बॉडी, लाइसोसोम्स, फेरोसोम और माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट हमको दिखाई दिया। तो अब हम जब Cell Structure पढ़ेंगे तो हम ये चीज़ें इंक्लूड करेंगे इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें डिफरेंट कंपोनेंट्स या डिफरेंट ऑर्गेनलीज क्या होती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें, हम देखेंगे सेल, बाहर से स्टार्ट करते हैं, हम सेल वॉल से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद सेल मेम्ब्रेन देखेंगे, then we will see the protoplasm, ठीक है। उसके बाद साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में ये सारी ऑर्गेनलीज हैं, जो मेन ऑर्गेनलीज हैं उनको हम, जैसे मैंने कहा, उनको हम जिसमें क्वेश्चन बन सकता है डिटेल में स्पेसिफिक, तो उसको हम पढ़ेंगे, जैसे कि प्लास्टिड या क्लोरोप्लास्ट पढ़, जो डिटेल में आएगा। माइटोकॉन्ड्रिया आ चुका है, इसको भी हम थोड़ा सा देखेंगे कि इसका ये कैसे बनता है। और ये क्योंकि ये चीज़ें सेम एक तरीके से होती है, आपका यहाँ से स्टार्ट होती है ये बनना, यहाँ से स्टार्ट होती है बनना, ये यहाँ यहाँ को बनती जाती है। जो भी आपकी सिक्रीशन आती है वो यहाँ से आती है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसके पास भेजता है, तो ये अपना काम करके उसको मतलब फिर जहाँ पे भी ज़रूरत होती है, जहाँ पे भी उसकी नीड होती है, वो वहाँ पे भेज देता है उसको चीज़ को। ये हम आगे देखेंगे क्या कि ये चीज़ कैसे होती है। कुछ स्मॉल ऑर्गेनलीज होती है जैसे राइजोसोम, लाइजोसोम, माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये सब चीज़ें, वैक्यूल्स, ये हम बिल्कुल शॉर्ट में करेंगे ताकि जब हम क्वेश्चन लिखेंगे, अगर ट्वेंटी मार्क्स का आया तो जिसमें हमको स्ट्रक्चरल यूनिट पूछा तो उसमें हम ये चीज़ें भी थोड़ी सी में देंगे, क्योंकि इसमें क्या होता है प्रॉब्लम, जब आप एग्जाम में क्वेश्चन लिखेंगे ना तो आप ये सारी चीज़ें पढ़ के जाते हैं तो वहाँ पे हमको पता नहीं चलता कि हम कौन सा कितना लिखें, वो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, क्वेश्चन पूरा नहीं हो पाता। आप क्या करते हो, हाँ हम ऊपर के जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, मतलब इंपॉर्टेंट इन द सेंस जो मेजर मेजर होती है, हम इनको ही बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर लेते हैं, तो दो तीन ही हो पाती तो आपका पेज ही ख़त्म हो जाता है। तो ये एक मेजर इशू रहता है इस इस जो सेक्शन जो है ये वाला structure and function unit of cell, ठीक है। तो उसके बाद ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में हमको क्रोमेटिन मटेरियल पढ़ना है, न्यूक्लियोलस पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये Cell Structure है, ठीक है। जो आ, सबसे पहले हम इसको, अगर आपने डायग्राम बनाई उनके तो बिल्कुल आप यही बनाना, ज़्यादा फैंसी डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है। स्टार्ट करेंगे यहाँ से, सेल वॉल है, उसके बाद ये plant cell, sorry this is, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है, इसको मैं ठीक करूँगा बाद में। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये आ गई सेल वॉल आपके पास, ठीक है। उसके बाद अगर हम अंदर जाएं, सबसे पहले ये देखेंगे हम वैक्यूल, बीच वाला सेंट्रल वैक्यूल होता है। उसके बाद ये न्यूक्लियस आ गया, न्यूक्लियस के साथ ही इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये है रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। रफ के ऊपर है होते हैं राइबोसोम्स, ठीक है, राइबोसोम्स रफ के ऊपर होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद ये आ गया आपका गोल्गी बॉडी, यहाँ गोल्गी कॉम्प्लेक्स बोल सकते हैं इसमें, ठीक है। इसमें एक सिस फेज होता है इसमें और एक ट्रांस फेज होता है, ठीक है। ये हम जब स्ट्रक्चर पढ़ेंगे गोल्गी बॉडी का तो बिल्कुल यही चीज़ हम वहाँ पे भी पढ़ेंगे, थोड़ा सा इसके नाम देंगे हम ताकि अगर स्ट्रक्चर पूछा गोल्गी बॉडी का, फंक्शन तो चलो सेम होते हैं, तो स्ट्रक्चर जब हम पूछे अगर पूछा जाएगा तो हम उसको लिख पाएँ और ये डायग्राम भी बना पाएँ ताकि हमको बाकियों से थोड़े से एक्स्ट्रा मार्क्स मिले, ठीक है। तो ये चीज़ें होगी, सिस फेस ट्रांस फेस होता है। सिस फेस होता है जो इस न्यूक्लियस के फेसिंग होता है, यहाँ से सिक्रीशन आती है, ये इसको पकड़ता है, अपना काम करता है, जो भी इसको मैच्योरेशन ट्रांसपोर्ट पैकेजिंग करनी होती है वो कर लेता है और जहाँ भेजना होता है वहाँ भेज देता है, ठीक है। उसके बाद आ गया ये आपके पास <clears throat> क्लोरोप्लास्ट, ये आ गया आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें ये चीज़ें हैं, ये हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका जो है प्लांट सेल का स्ट्रक्चर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं डायग्राम से कुछ, तो ये आएगा, सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें सेल वॉल, ठीक है।
एज वी ऑल नो कि ये जो सेल वॉल होती है it is the outer most layer of a plant cell, ठीक है। प्लांट सेल में सबसे बाहर की जो मेम्ब्रेन होती है और लेयर होती है उसको हम बोलते हैं सेल वॉल। तो ये प्लांट सेल में मिलती है, बैक्टीरियल सेल में मिलती है, ठीक है। उसके बाद B G A blue green algae में मिलती है, एनिमल सेल में एबसेंट होती है, आउटर मोस्ट होती है, आउटर मोस्ट लेयर, और नॉन लिविंग होती है, ठीक है। Non living in the sense कि ये ऐसे मटेरियल से बने होते हैं जो कि नॉन लिविंग होते हैं, जैसे कि सेलुलोज वगैरह, ठीक है। तो ये सबसे पहले हम देखते हैं इसमें ये ये जो पार्ट है ये क्या है। देखो सबसे पहले अगर जैसे मैंने ये जो आपको पीछे डायग्राम बताई वहीं से उठाया हुआ है ये, ठीक है, ये यहीं से उठाया हुआ है, ठीक है। इसका ये पोर्शन उठाया हुआ है, इसी को मैंने यहाँ पे ये, ठीक है, इसी को यहाँ पे एलोबरेट करके बनाया हुआ है। सबसे पहले देखो ये, इसको ध्यान दो, ये जो पार्ट है ना, ये ये जो वाइट कलर का आपको दिख रही है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है एडजेसेंट सेल की, जो एडजेसेंट सेल है इसके साथ वाला उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये। और ये जो ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है, ठीक है, ये उसकी सेल वॉल है, ठीक है, ये उसकी सेल वॉल है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमने और जो एडजेसेंट सेल होते हैं उनके बीच में एक लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं मिडल लैमेला, ठीक है। तो सबसे बाहर वाली को हम क्या बोलेंगे, मिडल लैमेला, ठीक है। उसके बाद उसके अंदर ये आ गया आपके पास मिडल लैमेला, ठीक है। दो जो ये मतलब सेल है, प्लांट सेल है, उनके बीच वाली ये जो ब्राउन कलर का ये आ गया आपका मिडल लैमेला। उसके बाद आएगा प्राइमरी सेल वॉल, ठीक है, प्राइमरी सेल वॉल, ठीक है। स्टार्टिंग में तो प्राइमरी सेल वॉल ही होती है जब सेल डिवाइड होता है। उसके बाद जब सेल की ग्रोथ होती है तो उसमें क्या होता है ना, इसमें एडिशनल मटेरियल जो होते हैं वो डिपॉजिट हो जाते हैं अंदर वाली तरफ, ठीक है। वो क्योंकि वो अंदर से ही आते हैं, साइटोप्लाज्म से या प्लाज्मा मेम्ब्रेन से आते हैं। तो वो मैं आपको बताऊंगा आगे, हम अभी पढ़ेंगे उसका ग्रोथ और इवोल्यूशन कैसे होता है सेल वॉल का। तो ये हमारे पास बन जाती है सेकेंडरी सेल वॉल, ठीक है। ये आ गई सेकेंडरी सेल वॉल, ठीक है। तो ये आ गया स्ट्रक्चर हमारा, किसका, आ, सेल वॉल का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये आपको ऐसे ही डायग्राम बना सकते हो आप इसको। सबसे पहले आ गया मिडल लैमेला, ये वाला, ये दूसरे वाले सेल की, ये ग्रीन वाली जो है आपके पास this is the primary cell wall, और इसके अंदर वाली जो ये मैंने लाइट कलर से बनाया हुआ है this is secondary cell wall, ठीक है। अब हम इसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर भी पढ़ेंगे, वैसे तो यही है स्ट्रक्चर इसका, ठीक है। तो जैसे हमने पढ़ा, अब टिपिकल जो प्लांट सेल होता है उसमें क्या होता है, जैसे ये है मिडल लैमेला होता है, प्राइमरी सेल वॉल होती है, सेकेंडरी सेल वॉल। मैंने बता दिया कौन सा मिडल लैमेला कहाँ होता है, सबसे आउटर मोस्ट मिडल लैमेला होता है। अब आउटर मोस्ट मिडल लैमेला ये कहाँ बनता है, जब सेल डिवाइड होते हैं ना टिलो टिलोफेस पे, टिलोफेस पे जब सेल डिवाइड मतलब सेल की सेल वॉल बनती है तो वहीं पे मिडल लैमेला बनता है, ठीक है। ये it acts as a cementing material, दो डॉटर सेल को ये जोड़ के रख देता है, ठीक है। तो उसके बाद इट कंसिस्ट ऑफ, आपको पता है ये मैग्नीशियम, इसमें आयरन और मैग्नीशियम पेक्टिन्स होते हैं, ठीक है, उसके बाद ये आ गया primary cell wall. Primary cell wall किस किस के बीच में होती है? मिडिल लैमेला और सेकेंडरी सेल वॉल के बीच में होती है। और ये मतलब ये बनती कैसे है? It is formed after the deposit. जैसे सेल मिडिल लैमेला बनता है ना, उसके बाद सेल सेलुलोज, मतलब ये सेल वॉल जो फॉर्मेशन कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन सबस्टांसेस, ये अंदर से आते हैं आपके पास, प्रोटो मतलब साइटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म ही कहेंगे, it is a broad term. तो ये मैं आपको बताऊंगा आगे कि कहाँ से कौन सा आता है, ठीक है। तो जब ये डिपॉजिट हो जाते हैं मिडिल लैमेला के ऊपर, तो ठीक है, तो वहाँ पे आपकी प्राइमरी सेल वॉल बनती है, ठीक है। उसके बाद सेकेंडरी सेल वॉल कैसे कहाँ पे होती है? जैसे कि मैंने अब आपको अभी बताया, it lies between the primary cell wall और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में, ठीक है। तो इट ये किसकी बनी होती है? सेलुलोज माइक्रोफाइबल्स, ठीक है। सेलुलोज माइक्रोफाइबल्स क्या होते हैं? ये पैरेलल सेलुलोज जब अरेंज होता है आपके पास पैरेलल मैनर में सेल, ठीक है, सेलुलोज के मॉलिक्यूल्स, तो इसको हम बोलते हैं, इसमें क्रॉस लिंकिंग होती है जो सेलुलोज के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी, तो उससे क्या हमारे पास सेकेंडरी सेल वॉल बनती है। और उसके बाद इसमें दूसरे जो सब्सटेंसेस होते हैं जैसे कि लिग्निन वगैरह, इसकी डिपोजिशन भी होती है, तो उसकी वजह से इसको और स्ट्रेंथ मिलती है, तो इसको बोलते हैं हम सेकेंडरी सेल वॉल, ठीक है। अब ये अलग अलग मटेरियल अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के आ, मतलब जिनके सेल्स होते हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि कुछ में सुबेरिन होता है, वो आ, मतलब सेकेंडरी जो हमारे पास कंपाउंड होता है वो डिपॉजिट हो जाता है, जैसे कि रूट्स रूट्स के सेल में, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है उस पर। अब हम देखेंगे कि इसका फॉर्मेशन कैसे होता है। सबसे पहले इसका ओरिजिन कैसे होता है। ओरिजिन इन द सेंस कि it is secreted by living portion of the plant, जिसको हम प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, ठीक है। वहाँ से ये सिक्रीट होती है, ठीक है। सेल वॉल की बात करें हम तो प्रोटोप्लाज्म से क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म सॉरी प्रोटोप्लाज्म के अंदर मतलब हम देखेंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है और साइटोप्लाज्म होता है। जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो हमारे पास सेलुलोज सिक्रीट करती है, ठीक है। मतलब वहाँ से सेलुलोज हमको मिलता है। और जो साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म की जो ऑर्गेनलीज होती है, जैसे कहाँ से निकलेगा, एंड ये आपके पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, वही सब्सटेंस बनाता है, आगे भेज देता है, ठीक है। तो वहाँ से हेमीसेलुलोज, पेक्टिन और लिग्निन बनते हैं, साइटोप्लाज्म से मिलते हैं। तो इसकी सिंथेसिस को कंट्रोल कौन तक कौन करता है? गोल्गी बॉडी। अब गोल्गी बॉडी क्योंकि साइटोप्लाज्म में जो सब्सटेंसेस बनते हैं उनकी ट्रांसपोर्टेशन, उनकी पैकेजिंग और उनको स्टोर करना ताकि वो मैच्योर हो जाएं, वो सारा काम गोल्गी बॉडी करती है, ठीक है। तो ये था origin of a cell wall. Now we will see the formation. अब फॉर्मेशन कैसे होती है, इनके इसके स्टेप्स क्या हैं। सबसे पहले आप देखो कि इसमें क्या होता है। सबसे पहले हम हमारे पास जो सेल वॉल कंपाउंड्स होते हैं या सेल वॉल कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि सेलुलोज, हेमीसेलुलोज वगैरह, इनका सिंथेसिस होता है, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सेल वॉल जो सेलुलोज होता है ये हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे बनता है और ये जो बाकी होते हैं इसके ये वाले, ये हमारे पास साइटोप्लाज्म में बनते हैं। तो सबसे पहले ये चीज़, इन चीज़ों का सिंथेसिस होता है। उसके बाद क्या होता है, second step is the transportation of the cell wall components. जो सेल वॉल के कंपोनेंट्स होते हैं ना, इसका ये ट्रांसपोर्ट होते हैं टू द सेल सरफेस, मतलब जो सेल का सरफेस होता है यहाँ पे आते हैं, और we can say the extra cellular surface, extra cellular surface के मतलब सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर आ जाते हैं। उसके बाद इनमें जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, ये सारे पॉलीसेकेराइड्स हैं, ठीक है। तो आपको पता है पॉलीसेकेराइड्स क्या होते हैं, ठीक है, मोनोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड। तो वहाँ से क्या होता है, ये इनकी क्रॉस लिंकिंग होती है। क्रॉस लिंकिंग जैसे होगी तो उससे क्या बनेगा, सेलुलोज माइक्रोफाइब्रिल्स बनेंगे, ठीक है। तो उसके बाद इसी तरह सेल प्लेट की, मतलब सेल वॉल की जो है उसकी फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। ये फोर स्टेप्स हैं जिस जो हम मतलब कह सकते हैं कि सेलुलोज की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, या सेलुलोज की फॉर्मेशन में it occurs, these are the steps that occurs during the formation of the cell wall, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, सेल वॉल की ग्रोथ होती है, ठीक है। अब ये तो था फॉर्मेशन कैसे होती है, बन गया। अब फॉर्मेशन होगी तो प्राइमरी सेल वॉल ही बनेगी। उसके बाद सेल वॉल की ग्रोथ होती है, मतलब प्राइमरी सेल वॉल से सेकेंडरी सेल वॉल भी बनती है उसमें। अब देखो यहाँ अगर आप देखेंगे, इसको इस पर ध्यान देंगे तो, तो जब हमारा सेल होता है उसमें होता है, इसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है ये सब, ठीक है। ये होता है हमारे पास मिडल लैमेला, सबसे आउटर वाली मिडल लैमेला, फिर ये होती है प्राइमरी सेल वॉल, उसके बाद होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन जैसे अंदर वाली लेयर होती है, ठीक है। देखो यहाँ पे सेलुलोज सिंथेसिस होता है, सेलुलोज सिंथेसिस होता है, सेलुलोज यहाँ पे भेज देता है, तो सही ये बन गया आपका, ये है आपके पास सेलुलोज माइक्रोफाइब्रिल्स, मतलब जो सेलुलोज होते हैं उसका पॉलीसेकेराइड बनता है हमारे पास, ठीक है। तो अब ये डिपेंड करता है अलग अलग में होता है, किसी में कुछ होता है, किसी में टाइलिन होता है, किसी में कुछ होता है, ठीक है। तो उसके बाद हम देखेंगे ये होता है, ठीक है। तो इसमें हेमिसेलुलोज होगा, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है हेमिसेलुलोज, इसके अंदर ये लाइट वाला, ये हेमिसेलुलोज, वैसे ये आपको इतना स्ट्रक्चर डिटेल करने की ज़रूरत नहीं, बट जस्ट थोड़ा समझने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जैसे ही सेल की ग्रोथ होती है, या सेल, दो चीज़ें होती है जि, जिसके हिसाब से, मतलब जिससे हमारे यहाँ प्राइमरी से सेकेंडरी सेल वॉल बनती है। एक तो सेल की डिवीजन, उस उस टाइम पे हमारा प्राइमरी सेल वॉल बनता है, उसके बाद सेल एक्सपैंड करता है। जब सेल की एक्सपेंशन होती है तो दो तरीके से होती है, या तो सेल नॉर्मली ग्रोथ कर लेता है, ठीक है, नॉर्मल ग्रोथ होती है और मैचुरेशन होती है सेल की, तो उससे भी हमारी सेकेंडरी सेल वॉल बनती है। दूसरा क्या होता है, सेल एक्सपैंड करता है, इलोंगेट करता है। जब इलोंगेट करेगा तो इसमें क्या होता है, इसमें ये जो माइक्रोफाइब्रिल्स होते हैं ये इसमें ये ब्रेक हो जाते हैं, मतलब ब्रेक इन द सेंस ये इसमें डिफॉर्मेशन आ जाती है। तो उसके बाद क्या होता है, इसमें डिपॉजिट हो जाते हैं जैसे दूसरे सबस्टांस, जैसे लिग्निन वगैरह, आपको पता है लिग्निन जब डिपॉजिट हो जाता है इसमें एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ मिलती है, ठीक है। तो देखो ये प्राइमरी सेल वॉल इतनी रह जाती है, और सेकेंडरी सेल वॉल में क्या होता है, secondary cell wall primary cell wall का ही पार्ट है, मतलब उसमें जब अलग चीज़ें डिपॉजिट हो जाती है, जैसे लिग्निन वगैरह डिपॉजिट हो जाता है जब, तो ये आपके पास सेकेंडरी सेल वॉल बनती है बस, ठीक है। तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं। और तो अब ये कैसे बनता है, सबसे पहले हम लिखेंगे कैसे, अगर ये ग्रोथ आएगा तो हम बोलेंगे कि सेल वॉल, सेल डिवीजन के टाइम प्राइमरी सेल वॉल बनती है। तो जब सेल ग्रो ग्रो करता है तो उसमें सेकेंडरी सेल वॉल भी बनती है। तो वो दो तरीके से बनती है, एक तो सेल मतलब नॉर्मली ग्रोथ और मैचुरेशन करता है तो उस वक्त बनती है, दूसरी क्या होती है, सेल की एक्सपेंशन होती है।
आगे चलते हैं। तो सेल ग्रो और मैच्योर जब होता है तो उसमें क्या होता है, as we know that the additional deposition of the layers होती है, जैसे कि लिग्निन, ये रिजिडिटी प्रोवाइड करता है उसको, इसको लिग्निफिकेशन बोलते हैं, ठीक है, इस प्रोसेस को। इसमें एंजाइम्स वगैरह का यूज़ होता है। उसके बाद क्या होता है, सेल इलोंगेट करता है। सेल इलोंगेट कैसे करता है, ज-, मतलब सेल जब, सेल की वॉल जब इलोंगेट करती है ना, सॉरी सेल जब इलोंगेट करता है तो सेल की वॉल जो होती है उसमें प्लास्टिक, अ, डिफॉर्मिटी आती है। प्लास्टिक मतलब कंप्लीट डिफॉर्मेशन हो जाता है, चेंज हो जाता है वो। तो उसके बाद क्या होता है, उसमें एक्सपेंशन होती है सेल वॉल में, तो, अ, with the help of enzymes expansion होती है, जिस उसके बाद कनेक्शन जो होते हैं इनके लूज़ हो जाते हैं। किसके, जो माइक्रो, अ, सेलुलोज माइक्रोफाइबल्स होते हैं, इसके कनेक्शन लूज़ हो जाते हैं, तो उसमें क्या हो जाता है, उसमें डिपॉजिट हो जाता है आपके पास लिग्निन, ठीक है। तो ठीक है, वही लिग्निन डिपॉजिट करना था, उसी का मतलब होता है आपके पास, अ, cell wall, secondary cell wall formation, ठीक है, आपके पास बन गई सेकेंडरी सेल वॉल, ठीक है। This is, this was the process की मतलब कि सेल वॉल की ग्रोथ, ग्रोथ का मतलब प्राइमरी से सेकेंडरी बनना। तो इसमें अलग-अलग लेयर्स बनती है सेकेंडरी की भी, ठीक है, वो हमको ज़रूरत नहीं उसको पढ़ने की क्योंकि उतना आया भी नहीं, क्वेश्चन नहीं हुआ उतना आया हुआ, ठीक है। Then we have the function of the cell wall. तो it is simple, structural support मिलती है, प्रोटेक्शन मिलती है, कम्युनिकेशन होता है, and we have this the cell water management and then the growth and development में हेल्प करता है सेल वॉल। तो इट इज़ सिंपल, मतलब आप अगर खुद भी पढ़ेंगे तो समझ, समझ में आ जाएगा। शेप और रिजिडिटी को करता है, मेंटेन करता है टर्गर, टर्गर प्रेशर और, अ, प्रोटेक्ट करता है हमको, ए, हमको नहीं तो सेल वॉल को प्रोटेक्ट, सेल को प्रोटेक्ट करता है, अ, from mechanical stress. Then the protection में क्या करता है, पैथोजन टॉक्सिक, अ, जो सब्सटेंसेस होते हैं फिजिकल, अ, डैमेज से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, और ये रेगुलेट करता है मूवमेंट ऑफ, अ, जो मॉलिक्यूल्स अंदर बाहर आएँ, ठीक है। उसके बाद then we have this, this cell to cell connection होता है, आपको पता है, कोऑर्डिनेट करता है जो अप-, अपने थ्रू प्लाज्मोडेस्मेटा, जो प्लाज्मोडेस्मेटा होता है इट इज़ द ओपनिंग होती है सेल वॉल की, तो मतलब सेल वॉल यहाँ पे एबसेंट होती है, तो वहाँ से आपको पता है ये, ये चीज़ें होती है, ठीक है। उसके बाद कोऑर्डिनेट करता है विद द सेल, अपने एक दूसरे एक सेल के मतलब आपस में इसके आसपास जो सेल होता है वो और जो एनवायरनमेंट होता है उसके साथ ये मतलब कम्युनिकेट करता है। Then we have the water management. Water management में क्या होता है आपके पास, अ, ये रेगुलेट करता है वाटर को और डी, अ, डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करता है और इम्बाइबेशन को मतलब हेल्प करता है उसमें, ठीक है। उसके बाद ग्रोथ में सपोर्ट करता है हमको, मतलब सेल वॉल हमको सपोर्ट करती है ग्रोथ में और एलो करता है सेल डिफॉर्मेशन, मतलब differentiation. Cell differentiation in the sense कि मतलब सेल पहले बनते हैं उसके बाद उनकी डिफरेंशिएशन होती है अलग अलग on the basis of the function they मतलब, अ, चेंज, जैसे कि, जैसे कि जाइलम फ्लोएम में बनते हैं तो वो सेकेंडरी उसमें जब वो डिपोजिशन होती है सेल वॉल उसमें हेल्प करता है, ठीक है। तो this was about the cell wall. अब हम आगे पढ़ेंगे, अगला, अगला हम पढ़ेंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन।